पौदा जितना आवश्यक है धर्ती पर उतना पीपल का भी, आम का भी, आमले का भी, ऐसे ही गायों का होना, या हिरनों का होना, या सिंगों का होना, या बाग चीते का होना, या बिल्ली चुए का, बिल्ली और चुए का देखी कैसे में, चुवा बिल्ली का आहार है, बिल्ल प्रतिग्या कर बैठा है कि मैं तमाम को जब तक निष्ट नहीं कर दूँगा, सारे चौरा सिला क्योंने जब तक मेरे पेट में नहीं चले जाएंगे, तब तक मैं चैन नहीं लूँगा, नहीं, अभी भी यूटरन ले सकता है समाज, ग्रेजवली, स्टेब बाई स्टेब समाज को वापिस उसी दिशा मा आ जाना चाहिए, जहांसे पत भरष्ट हुआ है, जहांसे गिरा है, शाकारी भोजन को ही बगवान ने सत्व गुणी भोजन बोलवा है, और ये सुक प्रदान करने वाला है, इसी भोजन के अंदर बल है, बुद्धी है, देखे कितने गुणे, आयू हूँ, आयू को बढ़ाने वाला, शुद्ध शाकारी भोजन, आयू हूँ, सत्व बुद्धी को बढ़ाने वाला, आयू सत्व बल आरोग्य, बल बल प्रदान करने वाला, लोग सोचते हैं वारे, शाकारी, अभी अभी दो दिन पहले किसी में, डैनमार्क के एक ब्रक्ती के साथ बात करता था, वो भी थोड़ी-थोड़े हिंदू, फिलोसफी को समझते हैं, जानते हैं, पेर नाम है उनका, उनको मैं बोल रहा था कि मैं बेज़िटेरियन हूँ, मैं बेज़िटेरिन फेमेली में मेरा जन्म हुआ, बेज़िटेरिन, तो आप गाजर खाके रहते हैं, यू इट अउनली करट, कैसे जीते हैं आप, और आप स्वस्तर रहते हैं, तो उनको मेचारों को मालूम नहीं, जिनका जन्म, जिनकी साथ पीडियां मांस से ही काती चलिया रही है, वो समस्थेक बिना मांस के आदमी कैसे रह सकता है, लेकिन हमारे बारतिये लोग तो इस बात को, और साइन्टिस्ट और आयरवेद के शोद करता, बड़े-बड़े बिद्वान वैद, इन चीजों को जानते हैं, कि शाकाहारी भोजन जितना शुद्ध उची मात्रा में किया जागा, उतना ही आयू को, बल को, बुद्धी को बढ़ाने वाला है, स्वस्त आरवग को बढ़ाने वाला है, और जिनके हनवाव हैं, जिन बुजरों के, जो आज भी जमीन पर हैं, चाय हो भारत में हो, या मौरिसिस में हो, या मेजिका में हो, उनको मालूम है, कि शाकाहरी सच्चा भोजन है, चाय आदत गलत पड़ गई हो, यूटर्न नहीं लिया है अभी तक, गलत दिशा को चल द यह हो, यह स्वाद के गुलाम बन करके, बात अलग है, लिए नुको मालूम है, आयू सत्व बल आरोग्या सुख प्रीती विवर्दना, सुख यानि सुख का देने वाला, आनंद का देने वाला, और प्रीती, यानि हिर्दय में प्रेम जागरित करने वाला, शाकाहरी भोज बने दूसरा नहीं, आयू सत्व बल आरोग्या सत्व आनि बुद्धी, गुरु गुर्ण साब में भी वानिया आती है कि जैसा अन खाओगे, ऐसी बुद्धी बनेंगी, ऐसा ही मन बनेगा, तो भोजन का ही तो सारा शरीर है, और भोजन का ही बलड बनता है, भोजन का ही व और भोजन का ही और जो अर्क जैसा उच्चिस्तर का अंस है, वो ही तो बुद्धी और मन बनता है, इश्वर एक है, लिन उसको पाने के लिए तो सिद्धियां, चाहे छोटी सिद्धी हो, या सबसे अंतिम हायस्ट सिद्धी हो, भगवान के धाम को जाने की, तो तारतम में तो एक ही है, दो नहीं है, कि शरीर अलग है, और मन अलग है, और बुद्धी अलग है, नहीं, ये भोजन का ही शरीर है, और उस भोजन का ही एक जो सार रूप है, तत्तु रूप, अर्क जो निकला है, वो ही मन है, बुद्धी है, विचार है, एंकार है, उनी से एक सत्वग वर्ति प्रगट होती है उनी से रजोगुनी बोजन से और उनी से तमोगुनी वर्ति प्रगट होती है विचारदारा प्रगट होती है भावना के उपर इसका पूरा असर पड़ता है आपकी प्योरिटी के उपर इसका पूरा असर पड़ता है बोजन का इसलिए रिगवेद क सुत्र हैं अहारशुद्धि सत्वशुद्धो सत्वशुद्धि दुरु इस्मृति इस्मृति लब्धि सर्वग्रंति नाम विप्रमोक्षा जिस व्यक्ति का अहारशुद्ध होता है उसका अंतह करण शुद्ध होता है अंतह करण क्या मन बुद्धी एंकार और चित के वि एक मन रूपी डिपार्टमेंट का एक खंड है एक डिपार्टमेंट है मन का जिसमें विचार उठते हैं और शान्त होते हैं मन केंदर रूप में है इसकी शाखाओं में विचार है आहार जो हम पांच ग्यानिंद्रियों के मारफट लेते हैं द्वारा लेते हैं, पांच ग्यानिद्रियों के जरीये हम आहार करते हैं, कानों से आहार करते हैं, क्या सुन रहें दिन बर? आखों से क्या देख रहे हैं दिन रात नाक से सूंग करके तवचा से इसपर्ष करके क्या इसपर्ष कर रहे हैं किस से आथ मिला रहे हैं किसका आलिंगन कर रहे हैं क्या इसपर्ष कर रहे हैं रजोगुन इसपर्ष कर रहे हैं या तमगुन या सतवगुन कोई संत के चरण इस पर कर रहे हैं, या कोई वेश्शा का आलिंगन कर रहे हैं, इसका बड़ा फरक पड़ता है, इसलिए पांचो ग्यान इंद्रिया ही समाहित हैं आहर के लिए, आइनरजी रिसीव करने के लिए, और ये एनर्जी ये आहर पांच के माध्यम से ही भार जाता है जिस जीव से हम स्वाद लेते हैं उसी जीव को सारे दिन चकड़ चकड़ करते रहो तो एनर्जी नश्ट हो जाती है जिस आखों के मैद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द से होता है उसमें मुख क्या रखा है रसना जीव टंग यह स्वाद है यह स्वाद के कारण से हमारे बिचार धाराएं बदल जाती हैं कहिए कि सेंटर में यह जीव है और चारों तरफ इसके यह दूसरी इंद्रिया है अगर जीव जैसे स्वाद लेगी ऐसे फिर यह दूसरे पूरा शरीर विचार धाराई आपका आहार के ओपर डिप्रेंड करता है तो यह ब्रांचे फंक्षन करती है आपका आहार बिगडा हुआ है तो आपको सुनने को भी बिगडी हुई चीज चाहिए देखने को भी बिगडी हुई चीज चाहिए सूंगने को भी बिगडी हु और एक सूंगने का हो रहाता हो है रोई उसको जला के उसको सूंगते हैं तो आहार बिगड़ गया इसलिए सारा मामला गड़बड़ हो रहा है स्वाद बिगड़ गया नहीं स्वाद के पीछे अनेक उप्रकार के उपद्रव खड़ेने करें जो हमारा वास्तों में प्रकरती ने हमको भूजन प्रदान किया है शा का हारी वो ही करें उसके लिए बगवान प्रेणा करें सभी धर्म संप्रदाय शास्त प्रेणा करें उसको स्विकार करना हमारी हम को जीनी कि कला सीखना का आउसर प्रदान होता है कि हम कैसे जीवन को जी तब ये प्रत्वी स्वर्ग नजर आएगी तब ये प्रत्वी का कर्णकण परमिश्वर नजर आएगा गोगा 7amba संसार आपको तब आपका सर कहीं भी जुग जाएगा मंदिर जाने की विजरत नहीं पड़ेगी मस्जिद गुरद्वारा नहीं आपको आपको भगवान के दर्शन जहां आपके भावना और प्रेम उम्ड़ा वहाई दर्शन हो जाएंगे पेड़ों में पंचियों में बूड़ों में जवानों में प्रेम की विना काम नहीं चलता प्रेम नहीं इसलिए तो फोजबाटे गड़े सारे संसार के एक देश दूसरे देश से डरा हुआ है प्रेम नहीं प्रेम नहीं इसलिए तो एक भाई भूका मरता है और दूसरा राज मेलों में बैठा है प्रे प्रेम के बिना कोट का चरी हैं, निक्या जोरत हैं की, प्रेम हो तो कोट का चरी हो, क्या जोरत हैं, प्रेम नहीं इसलिए, केस होते हैं, मर्डर केस होते हैं, रेप केस होते हैं, ढाके डलते हैं, कोट का चरी होते हैं, पुलिस, पॉज, भाटे, सब बंदोबस्त होते हैं, प प्रेम के हिर्दे में, जिनके हिर्दे में प्रेम होता है, वह सारे गुण बिद्धमान हो जाते हैं, और पर्मेशन वहाई प्रगट होते हैं, जा प्रेम होता है, उससे पहले नहीं। इसलिए किसी मान शैर ने काया कि जर्रे जर्रे में है, जांकी भगवान की, लेकिन किसी आख वाले ने इसकी पहचान की। आख तो नहीं चाहिए, कोई ज्ञान चक्षू, कोई अनुभव का चक्षू होना चाहिए, रिलाइजिशन होना चाहिए, और वो रिलाइजिशन सत्वगुन से नीचे नहीं प्राप्त होता, जो रिलाइजिशन की भगवान बात कर रहे हैं, वो सत्वगुनी ब्यक्ति के हिर इर्दे में अनुभव होता है उस परमीश्वर का, उस प्रकरती के सौंदरिये का, उस फूल की खुश्वू को पहचानने और जानने वाला वो ही सक्स होता है जिसके इर्दे में प्रेम होता है। क्योंकि माली नहीं उनको बोया था, सीचा था, सुधारा था, क्यारियों को, बाग को। जो फूल खिले तो नाच रहा था, अकेला मस्त। एक सुनारवी वाकिंग करने उस पार्क में चला गया, उसने बोला, अरे भाई, नाच क्यों रहा है हो, क्या हो गया तुमको। बोलो देखते नहीं, ये फूल साक्षा भगवान के जैसे दर्शन हो रहे हैं, बगीचा महक रहा है, तो मुझे, मैं नाच रही तो क्या करूं, मुझे बहुत आनंदा रहा है, आनंद भगवान का रूप है, दियान रखिए, सच्चा आनंद। सुनार ने पूछा, मुझे बतलाओ तो सही, इन फूलों में है क्या, कहा है भगवान इन में, कहा है आनंद इन में, तो उसने तोड़ तोड़ के कली-کली अलग कर दिया एक फूल को, सुनार ने, बोलो मुझे तो इन में कुछ नजर नहीं आ रहा है, तो सुनार को फूलों में खुश्वू या आनंद का या प्रेम की खुश्वू कैसे आए सुनार के इर्दे में मन मस्तिस्क में तो सोना ही सोना है वो कसोटी पर जब तक नहीं कसले उसको कैस सोने को भी और रिजेक्ट कर देगा जब तक पुरूफ नहीं करे का सोटी नहीं उसके लिए तो माली की आँक चाहिए माली का एरदे चाहिए जिस माली ने उन बीजों को बोया अंकुर निकले सीचा पौदे बड़े हुए और उमें नाना प्रकार के फूल निकलने लगे और फूलों से खुश्वू महग गया पूरा पाग तो माली नासता है माली ने जो अनबव किया वो सुनार कभी स्वपने भी नहीं कर सकता सतोगुन के अंदर अनबव उस परमात्मा का जलकता है रजोगुन तमोगुन में नहीं रजोगुन में संसार का अनबव जलक सकता है तमोगुन में वो भी नहीं जलकता तमोगुन नामी तमोगुने तम यानि अंदकार जो अंदकार में ही जी रहा है जो अंदा होके अपनी जीवन को जी रहा है अंदों को आखें दी जी ससमे ऐसे ही अंदों को आखें दी थी यह मैं सोचो कोई आँख फूट गई तीर उसको आँख प्रदान कर दी नहीं ऐसे महापुरुष ऐसे जिनको भगवान का अउतार कहा है यह ऐसे चमतकार नहीं दिकाते चोटे मोटे यह तो पूरे समाज को लावानुवित करने आते जो अंदे थे जो अंदकार में जीवन जीते थे उनको आँखें दी थी जीसस ने मुर्दों को जिनदा किया था जो जिन्दी को मुर्दे के समाज जीते हैं बीमारों को स्वश्ट किया था जिनके मन बुधी एहंकार बीमार है जो इस जीवन को बीमारों की तरह खाइलों की तरह जीते हैं बीमार जैसे बीमारी हो गई हो, रोग लग गया हो बुद्धी में जंक लग गई हो, बिचारों में पाला पड़ गया हो ऐसे चीते हैं बीमार हो करके उन बीमारों को सवस्त किया, तंदरुस्त किया, जैस्च चैतन महापरुवजी ने नचाया, चैतन महापरुवजी ने डाकूं को नचाया, चोरों को नचाया, जिनके पाओं कभी नाचना सीखे ही नहीं, उनको नचाया सोतों को जगाया कोई भी महापुरुष सोतों को जगाया नहीं आता है अंदों को आखे देता है बहरों को कान देता है कि सुनो कैसी ध्वने आ रही है उस परमात्मा की मुरली बज रही है मुरली की ध्वन सुनो इन हवाओं के मैध्यम से सरवत्र, संगीत, बद्ध है सारा, बिश्व जड़ा सुनो उसके पवित्र नामों को सुनो उनमें कितना रस है उनका पान करो चैतन महाप्रुपुजी हरे क्रिष्ण, हरे क्रिष्ण क्रिष्ण, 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 हरे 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 राम, हरे राम राम, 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 हरे हरे इसका पान करो गुरुनानक देव जी ने भी वोई सरवन शक्ती दी सुनने की शक्ती दी बेरों को कान दिये अंदों को आखे दिये बीमारों को सुष्त किया और जो सोए वये उनको जगाया जो सो रहे थे सोते सोते जिद्गी जीते है उनको होश ही नहीं है सोते आदमी को कुछ होश होता है सोय होई आदमी के उपर चाहे मच्छर काटे है या साप निकल जाए उपर से उसको पता ही नहीं है कोबरा निकल रहा है सरीर के उपर से सोय होई आदमी को पता नहीं है घर में आग लग रही है उसको पता नहीं चलता कि एक सोय पड़ा है, खणा टे मार रहा है लेकि कोई जगाने वाला चाहिए कि अरे मूर्ख खड़ा हो, घर में आग लगी हुई है भार निकल भाग के संतों नहीं यही कहा कि संसार दावा नल लीड लो कहा इस संसार में दावा नल लगी हुई है दावाग नी लेकिन जो मूर्खित पड़े हैं सोये पड़े हैं उनको कैसे मालूम चले कि वो कहेंगे दावाग नहीं का है अरे मदिरा ले हैं बहश्चा ले हैं कसीनो हैं कार हमारे पास है हम प्रमन कर सकते हैं धन है, पैसा है किदर आग लगा स्वीज बैंक में किदर आग लग रही है हमगो तो नहीं न जळादा ये बेकारी की बात मत करो नहीं जिन्होंने रिलाईगा इस अगनी को उन्होंने कहा कि संसार दावा नल है संसार दावा नलली धेलोका त्रानाय कारुण्य घना घनत्वं त्राप्तष्य कल्यान गुनार्न वश्या बंदे गुरू श्री चर्नार विंदं जिन्होंने जाना उन्होंने का बुद्ध ने जाना बतलाया मावीर ने जाना बतलाया गुरू नानक देव ने जाना बतलाया चैतन मापुरू ने जाना बतलाया भक्ति बिनोठ ठाकुर ने जाना बतलाया प्रभुपाजी महराज ने जाना बतलाया रामकृष्ण परमंस ने जाना बतलाया, जीसस ने जाना बतलाया, मौमद ने जाना बतलाया, जिन्होंने अनुभव किया, उन्होंने बतलाया समाज को, कि दावा नल है, निकलो यहां से, काँ फसे हुए हो, काँ बोग विलासों में उत्रे हुए हो, नहीं हमको यूटर्न लेना चाहिए, समाज बहुत विक्षिप्त दशा में है, बहवीत है, एक से दूसरा बहवीत है, देखिए जड़ा पड़ोसियों कोई, एक पड़ोसी दूसरे से बहवीत है, चोर पुलिस वाले से बहवीत है, पुलिस वाला चोर से बहवीत है, पाकिस्तान इंडिया से बहवीत है, अमेरिका, रसिया, जर्म, लंडन, कोरिया, साउथ कोरिया, नॉर्थ कोरिया, चापान, चाहे ना, एक दूसरे से बहबीत है, पूरा समाज बहबीत है, एक ब्यक्ति दूसरे ब्यक्ति से बहबीत है, एक जानवर दूसरे जानवर से बहबीत है, लेकिन मनश्य से सारा बिश्व बहबीत है, तो मनश्य की दशा गलत है, मनश्य जिस डारेक्शन में जा रहा है, वो ब सकता है, सुख पाएगा, सुखी होगा, निरोगी होगा, जागेगा सोये से, बचेगा दावानल से, आयो सत्व बल आरोग्यव, सुख प्रीती विवर्धना, तो प्रेम से अपना घट बरेगा, यू टर्न ले लेगा तभी, दिशा परिवर्धन करने से, और कोई जरिया नहीं है, सुख के लिए डोलता रहे हैं, कभी लंडन से, इंगलेंड, इंगलेंड से, अमेरिका, सुख प्राप्त करने, लिए मिलेगा नहीं, थोड़ी देर के लिए क्षणिक सुख को सुख माल ले, कि आइस क्रीम खा रहे हैं, या कार में गुम रहे हैं, या एरोपलेन मोड रहे हैं, ये क्षणिक सुख, इसको सुख नहीं खा, शास्त्रों ने आइस क्रीम के सुख को सुख नहीं कहा, क्योंकि इस सुख के पीछे दुख खड़ा है, वो च्छाया पड़ रही है, तुमारे उपर लेन पता नहीं चल रहा, उस दुख की, उस कार की, उस पैसे की दोड़ की, या वो जो तिजोरी भर लेई है, उसके पीछे बड़ा दुख, भैंकर दुख खड़ा है, या जो चट खा रहे हैं, पी रहे हैं, मदिरा, क्या मदिरा के पीछे दुख नहीं कड़ा, मदिरा पीने से ब्रेन नश्ट हो जाता है, वैग्यानिक प्रूफ है, तो ब्रेन ही नश्ट हो गया तो आपका क्या हाल होगा, भगाण सुरी कृष्ण कहते हैं कि, बुद्धी नासो प्रनेश्टी, जिस ब्यक्ति की बुद्धी नश्ट हो जाती है, उसका तो पतन निश्ट चिता है, तो वो तो आप देख सकते हैं, आपकी बुद्धी और मन ही बिक्षिप्त हैं, तो आपको कौन इस जीवन में सफल व्यक्ति कहेगा, आहर फाउंडिशन है आपकी जीवन का, आपके सुख का, आयू का, बल का, आहर को सुधारना चाहिए है, बल भी मनो बल है, आतम बल है, शारीरिक बल है, ये तीनों प्र कार के बल, आहर पर डिफेंड करते हैं, आहर शुद्धी सत्व शुद्धो, जिस ब्यक्ति का आहर शुद्ध होता है, उसकी बुद्धी शुद्ध होती है, उसका अंतेकरण शुद्ध होता है, आहर से, और कोई जरिया नहीं, आहर ही बिगड़ा हुआ है, बिक्षिप्त ह वाइलेंटिव है इंसक आहार करते हैं प्रकरति के विरुद्ध जो आहार ग्रैन करते हैं उससे तो विनाशी होता है समास का सभी का नई गव का या बैल का या भैंस का या हाती का गोडे का आहर गास है वो गास में खुश रह सकते हैं सुष्ट रह सकते हैं बलिष्ट रह सकते हैं बुद्धी इस्थिर रह सकती है भाई दूसरे तुम आहर करवाओगे तो वो बेकार हो जाएंगे लोग गोड़े को भी जोड़े दस्तिमांस खलाते हैं रेस में भगाने के लिए वो गोड़े गोड़े नहीं रहे वो तो अपने जैसे ही बना लिये उन्होंने अद कच्रे कर दिये ना इदर के रहे ना उदर के उससे अच्छे तो जबी थे जो घास खाते थे तभी उनमें शक्ती थी सोच समझ थी दोड़ने की सब परकार से बल था लेकिन मनुष्य के संपर्ग में आके जो भी जानवर आएगा वो भी बिगड़ जाएगा क्योंकि मनुष्य बिगड़ा हुआ है मनुष्य प्रकरती के खिलाप चलता है लाव अफ नेचर नहीं मानता तो इतार्तम अगर प्रकरती के साथ नहीं है हमारा तो हम दुख ही होंगे और क्या होगा आयो सत्तु बलारोग्य सुक प्रीती विवर्दना रश्याह इसनिकदाह इस्थिरा हिर्द्या आहारा सात्विक प्रिया ये सात्विक प्रिया ये सात्विक आदमी के प्रिये भोजने इसनिकद चिकने गी, दूद, मलाई, मक्कन इस्थिरा जो बुद्धी को, मन को, वीरिये को इस्थिर रख सके चलाए मान बुद्धि वाले को देखिए बंदर से भी नीचे गिर जाता है इस्तिती में जिसका मन बुद्धि चलाय माने वीरिय चलाय मान होता है तो किदर भी यू बहाता है भूख बिलासों में चला जाता है यह सब इस्तिर होनी चाहिए तो इस्थिर तभी रेंगे जम हम आहार इस्थिर आहार करेंगे हमारा डवलप्मेंट इस्थिर रखने वाले आहार से होगा और वो सतोगुणी आहार है भुगान केते हैं इर्दे को खुश करने वाले आहार इसनिक दहा चिक ने रश्या रश्युक्त रशीले रश कहते हैं जूस को जूस वाले रशीले गन्य का रश है औरेंज का रश है आम रश है अंगूर का रश है औरेंज इत्यादी अने को रश है एक ने अनार का रश है शराब के लिए नहीं कहा जा रहा कि शराब सतोगुनी है कि ये भी तो अंगुर की बेटी है नहीं, ये सड़ा हुआ अंगुर है सड़ी दशा में गया हुआ तो तमोगुन है इसलिए शराब को तमोगुन बोला है अंदकार में ले जाती है तो शराब अंदकार का मतलब यह नहीं कि आपको सूरिये से उजाले से दूर कर दे कि हमने तो ट्यूब लाइट जला रखी है सारा शेर जगमगा रहा है दिन के प्रकाश में रह रहे हैं कहा हम अंदेरे में अंदकार में बुद्धी बनाती है अंदकार में बिचारों में दोड़ाती है जूटी दुनिया में जीना सिकाती है हिंसा बढ़काने वाला आहार है डराने वाला आहार है नियत खराब करने वाला आहार है शराप पी के आदमी अपने को भूल जाता है पिर दूसरे को क्या पेचानेगा झाल झाल झाल